हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. Friends, ये जो आप वाइट कलर का पाउडर देख रहे हो तो ये पाउडर नहीं है, बल्कि एक ये फंगस है, वो भी लिविंग फंगस। दोस्तों घबराइएगा नहीं, हम आपको कोई खतरनाक चीज़ नहीं बता रहे हैं। दोस्तों वास्तव में ये है trichoderma. ये जो trichoderma है ये हमारे प्लांट्स के लिए और हमारे प्लांट्स की जो मिट्टी होती है उसके लिए बहुत यूज़फुल होता है। कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि हम लोग जो है अपने प्लांट्स का बहुत ध्यान रखते हैं, उसको फर्टिलाइज़र भी डाल रहे हैं लेकिन प्लांट की ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है। एक ही प्लांट में बार बार कीड़े अटैक कर रहे हैं, प्लांट्स जो हैं अचानक चल रहे हैं, उसमें जो है तो कुछ दिन बाद पता लगा उसकी पत्तियां जो हैं वो झुलस सी गई हैं, और तो और प्लांट जो है अच्छा खासा लगे लगे धीरे धीरे सूखने लग जाता है, जड़ों में जो है सड़न पैदा हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है जब हम लोग केयर भी करते हैं तब भी? तो फ्रेंड्स ये एक्चुअल में फंगस के कारण होता है और उस फंगस को दूर करने के लिए, देखिए फंगस जो होती है अच्छी फंगस भी होती है, बुरी फंगस भी होती है। तो मिट्टी में हमारे दोनों ही तरीके की फंगस है, तो हमें तो नहीं पता है ना कि कौन सी फंगस है, अच्छी है कि बुरी है। तो आपका प्लांट अच्छे से ग्रो हो रहा है, हेल्दी ग्रो हो रहा है, तब तो ठीक है, कोई अच्छी फंगस ही है तभी ग्रो हो रहा है। और अचानक मर गया, ख़राब हो गया, ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही, तो इसका मतलब बुरी फंगस ज़्यादा है आपके। तो आप इसको यूज़ करोगे, trichoderma को यूज़ करो, आपका प्लांट जो है आपके मिट्टी में जो भी problems हैं वो काफ़ी हद तक छुटकारा मिल जाएगी। देखिए आपका प्लांट हेल्दी चल रहा है फिर भी आपको यूज़ करना है, क्योंकि हेल्दी प्लांट को हमेशा मिट्टी हेल्दी रहेगी तभी आपका प्लांट हेल्दी रहेगा। तो मिट्टी को हमेशा हेल्दी बनाए रखने के लिए इसको यूज़ करना है। इससे जो है आप बहुत तरीके से फ़ायदा ले सकते हो। पहले तो मैं इसको कभी यूज़ नहीं करती थी और अब जो है मैं लास्ट टू ईयर से यूज़ कर रही हूँ। पिछली बार जो था फरवरी में हमने अपना सॉइल मिक्स बनाया था तो उसमें भी इसको डाला था, आपके सामने शेयर किया था। इसके बाद जो रेनी सीज़न में अभी मैंने बनाया था, जून में शायद बनाया था, तब भी मैंने शेयर किया था इसको। तो मेरे बहुत सारे व्यूअर फ्रेंड्स जानना चाह रहे थे इसके बारे में, तो मैंने सोचा कि जब हम दोबारा से बनाएंगे तभी पूरी इन्फॉर्मेशन दे देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अब सीज़न बदल रहा है, आपको फिर से सॉइल मिक्स वगैरह बनाना है तो आप उसको बना सकते हो। जब भी इसको आप ख़रीदिएगा तो डेट ऑफ पैकिंग ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत पुराना, साल भर का पुराना मत लीजिएगा, कोशिश करिएगा छः महीने के अंदर का रहे। और इसमें जो है हाफ़ के जी की कॉस्ट जो है ये वन हंड्रेड टेन रुपीज़ लिखी हुई है। डेट ऑफ पैकिंग ज़रूर ध्यान रखिएगा, और अगर दुकानदार ने, शॉपकीपर ने अच्छे से उसको रखा है तब तो कोई बात नहीं है, नहीं तो फ्रेंड्स ये ख़राब भी हो जाता है, डेड भी हो जाता है। एक वन हंड्रेड टेन इसमें लिखी है, लेकिन ये वन हंड्रेड टेन का नहीं मिला है, ये कम रुपए का मिला है। एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, लेकिन ये पता है कि एम आर पी में शॉपकीपर ने नहीं दिया होगा, कम ही दिया होगा हमको। क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है कि कई बार सामान बहुत सारा खरीदो ना तो आपको एक एक की कॉस्ट नहीं याद रहती है, उस समय तो पूछ लेते हैं लेकिन दिमाग से उतर जाता है। तो आप इसको सॉइल मिक्स में यूज़ कर सकते हो। देखिए हम जो है विंटर की अपनी थोड़ा थोड़ा तैयारी शुरू कर दी है, सॉइल मिक्स बनाना है तो उसमें हम इसको मिला करके रख देंगे। अभी हम आपको और भी बताते हैं इसको कैसे करना है। दोस्तों क्या होता है, देखिए अभी हम लोग सीडलिंग लगाएंगे, कई बार क्या होता है सीड हमने लगाया, उसमें से सीडलिंग भी निकली, एक दो इंच की हुई, अचानक लुढ़क गई, गिर गई, मर गई, फिर हम उसको ठीक नहीं कर सकते हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारी मिट्टी में फंगस है, ख़राब वाली फंगस है, उसके कारण हो रहा है। और उन सब ख़राब फंगस को हटाने के लिए हमें अच्छी फंगस पैदा करनी पड़ेगी, अच्छी फंगस की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी, तब हमारी मिट्टी अच्छी होगी। अच्छी फंगस जो है बुरी फंगस को ख़त्म कर देगी। तो इसको यूज़ करने का तरीका भी अभी हम थोड़ा सा आपको डेमो करके दिखाएंगे। हमारी मिट्टी फ्रेंड्स, ये trichoderma जो होती है ये भी फंगस नेचुरल रूप से रहती है, लेकिन कब ये ख़त्म हो जाती है हम लोग को नहीं पता होता है। तो इसको जो है आप ऊपर से डाल दो तो ठीक रहता है। इसको दोस्तों डालने का ये है, जब आप इसे सॉइल मिक्स वगैरह अपना बना रहे हैं तब पहले से कर दीजिए। इवन गोबर खाद हम लोग मार्केट से जब ख़रीद करके लाते हैं तो उसमें भी, अब हमें तो पता नहीं कहाँ बनाई गई है, किस तरीके से बनाई गई है, तो कई बार उसमें भी बुरी फंगस आ जाती है। तो उसमें हम लोग अगर ये trichoderma मिला देंगे तो पहले से जो भी फंगस होगी वो सब ख़त्म हो जाएगी और अच्छी फंगस बढ़ जाएगी। हम आपको एक छोटा सा डेमो दिखाते हैं कि इसको हम कैसे यूज़ करेंगे। हम जो है यहाँ पर केवल वन टीस्पून, एक छोटा चम्मच जो है ये trichoderma पाउडर ले रहे हैं। यहाँ पर जो मैंने लिया है गोबर खाद, ये दो के, किलो के लगभग है। देखिए एग्जैक्टली नापा नहीं है, एक हम आपको आइडिया दे दे रहे हैं लमसम, आप अपनी मिट्टी के हिसाब से यूज़ कर लेना, उसको कम ज़्यादा कर लेना। मिट्टी, गोबर खाद, कंपोस्ट, किसी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो इसको जो है हमने मिक्स कर दिया है, स्प्रिंकल कर दिया है। अगर आप एस्थमिक पेशेंट हो या कोई भी आपको प्रॉब्लम रहती है तो फ्रेंड्स आप जो है अपने नाक और मुंह को कवर कर लीजिएगा, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इसको जो है अच्छी तरीके से देखिए मिक्स करने के बाद आप जो है इसमें पानी को छिड़क दीजिए। बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है, क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो फिर वो मिट्टी सौगी सौगी होगी तो फंगस जो है ये अपनी पॉपुलेशन नहीं बढ़ा पाएगी। हल्का सा छिड़क करके मिट्टी को मॉइस्ट कर देना है और फिर इसको आप चाहो तो कवर करके कहीं पर छायादार जगह पर रख दो, और नहीं अगर आपके पास जगह है तो कोई मोटा कपड़ा लेकर के इसके ऊपर ढक दीजिएगा, ताकि जो फंगस है अंदर रहे रहे अपनी पॉपुलेशन बढ़ाए। और बहुत ज़्यादा सूरज की रोशनी में कोशिश करिएगा कि ना रहे, और अगर नहीं जगह है आपके पास तो मोटा कपड़ा कवर कर दीजिए ताकि इसमें अंधेरा रहेगा तो पॉपुलेशन बढ़ेगी। इसके बाद आप इसको सेवन डेज़ के बाद कभी भी यूज़ कर सकते हो। सिंपल जैसे आप गोबर खाद वगैरह अपने घर में यूज़ करते हो ना, सिंपल वैसे ही यूज़ करना। इवन आप जो है अपनी कंपोस्ट में भी यूज़ कर सकते हैं इसको।
आप जो है, हम किसी मेरी व्यूअर फ्रेंड ने पूछा था कि जो कंपोस्ट की शुरुआती स्टेज में यूज़ कर सकते हैं, तो दोस्तों हम जो है, मैंने कभी वो यूज़ नहीं करा है शुरुआती स्टेज में। मैंने जब भी यूज़ करा है तो आधी जो कंपोस्ट मेरी बन जाती है तो मैंने यूज़ करती हूँ मैं। अभी मैं आपको आगे भी दिखाती हूँ कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था आपको कि जो बारिश के चक्कर में मेरी पूरी कंपोस्ट ख़राब हो गई, बिल्कुल ख़राब हो गई थी, मतलब वो आधी कच्ची कह दो कंपोस्ट रह गई थी। तो पहले तो मैं उसमें डायरेक्ट प्लांट लगाने जा रही थी, लेकिन फिर कोई प्लांट ही नहीं था लगाने के लिए, तो वो मेरी कंपोस्ट अभी तक पड़ी हुई थी। तो आज जो था मैंने इस उस कंपोस्ट को पूरा नीचे निकाल करके फैलाया है। फिर उसमें मैंने सरसों की खली, गोबर खाद वगैरह डाल करके, देखिए जो वाइट कलर का आपको दिख रहा है ना, ये trichoderma है, ये trichoderma पाउडर डाल दिया है मैंने। इसमें जो है कहते हैं वन कप, एक कप के लगभग आराम से डाल दिया है और पानी स्प्रिंकल करके वापस मैं इन्हीं ग्रो बैग्स में सब मिक्स करके भर दूंगी। फिर इसके बाद मुझे जब भी प्लांट लगाना होगा, देखिए अभी मुझे जल्दी प्लांट कोई भी नहीं लगाना है क्योंकि अभी फ्रेंड्स अब तो सीडलिंग करेंगे सर्दियों वाली, तब तक ये जो है ना, ये जितनी भी इसमें मिला हुआ है, जितना भी इसमें खाद आद है सब मिल जाएगा। trichoderma फंगस जो है एक्टिवेट हो जाएगी और सभी चीज़ों को खाने लगेगी, डिकम्पोज करने लगेगी। उसके बाद जब हम प्लांट लगाएंगे तो सारे न्यूट्रिएंट्स हमारे प्लांट के लिए तुरंत अवेलेबल रहेंगे। दोस्तों trichoderma जो फंगस होती है ये हमारे प्लांट्स के जड़, जो जड़ होते हैं ना, उसके आसपास जो जाकर के अपना, अपनी संख्या बढ़ा लेती है। जब हम लोग प्लांट लगाते हैं तो उसी के पास फैल जाती है। तो सपोज़ मिट्टी में कोई ख़राब फंगस है तो वो हमारे प्लांट में जब जड़ों में जब अटैक करती है ना, तो अच्छी ये trichoderma फंगस उसको तुरंत मार देती है। तो इस तरीके से ये हमारी मिट्टी के ख़राब फंगस को ख़त्म करके अच्छा करती रहती है। मैंने इसका स्प्रे वगैरह कभी भी यूज़ करके नहीं देखा है। मैं जो हूँ अक्सर इसको मिट्टी में ही यूज़ कर रही हूँ, मुझे फ़ायदा मिला है। कंपोस्टिंग में भी आप किसी में भी बिना डरे यूज़ कर सकते हो। अपने एरिया की आप देखना कि कोई भी सीड शॉप है जहाँ खाद आद मिलता है वहाँ आपको ईज़िली अवेलेबल रहेगी ये। और ये पाउडर के रूप में भी आती है और लिक्विड रूप में भी आती है। इवन ऑनलाइन जो है अमेज़ोन में भी मैंने इसको देखा है, आप वहाँ से भी ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स अगर आप इसको यूज़ करते आ रहे हो trichoderma को, तो प्लीज़ आप अपने कमेंट्स जो हैं लिखिएगा हमारे इसमें, ताकि जो दोस्तों मुझे और ज़्यादा इसका अनुभव हो, साथ में मेरे जो और व्यूअर फ्रेंड्स हैं जो कमेंट्स पढ़ते हैं तो उनको भी इससे फ़ायदा मिले, वो अपने एक्सपीरियंस को बढ़ा सकें। तो इस तरीके से देखिए कुछ चीज़ें जो होती हैं ये सब फ्रेंड्स सस्ती चीज़ें होती हैं, एक बार आप ख़रीद लोगे सबसे ही बहुत फ़ायदा होगा। जब प्लांट हमारा कमज़ोर रहता है, अच्छा ये जो हम लोग खाद आद डालते हो कई बार ना, तो खाद में भी कई बार प्लांट जो होते हैं जैसे आयरन वगैरह रहता है तो प्लांट की जड़ें उसको खींच नहीं पाती हैं, डायरेक्ट रूट्स खींच नहीं पाती हैं। तो ये जो trichoderma फंगस होती है ये उन मिनरल्स को खा करके डिकम्पोज करती है, फिर उसको जो है प्लांट्स की जड़ें आसानी से खींचती हैं और हेल्दी स्वस्थ बनती हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स ये ओवरऑल बहुत फ़ायदेमंद है, आप इसको बिना डरे यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।